लसूरे थानश्ριत में महिला की हत्या के बाद आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है अरोपी से अब तल जो पूस्ताज में बाद सामने आई है उसमें पूरा मामला प्रैम प्रसंग का निकला है जिसके चलते आरूपी ने महिला की गलारेद कर हत्या कर दी है गौर तलब है कि प्रियाग्रवाल नमक यूफ्ति की लसूरय थाना शेत में गला देट कर हत्या कर दी गई थी हत्या के वक्त उसके च्छै वर्ष ये बेटी भी साथ में थी जिसकी आँखों के सामने उसकी मां की हत्या कर दी गई थी हत्या कि कुछ देर बाद ही आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया था जिसमें आरोपी की पहचान सोरब के रूप में हुई थी पुस्ताज में आरोपी ने पुलिस को बताया कि उसके साथ उसके प्रेम सम्मंद लॉक्डाउन के समय से उससे मिलने भी आई की और यह बात उसके पती को पता चल गई थी काफिस समझाईश के बाद महिला ने सोरब से मिलना बंद कर दिया था वही सोरब इस बात से खफा चल रहा था वही शाम को सोरब ने घर के पास में ही यूवती को मिलने बुलाया जहां यूवती अपनी बेटी के साथ उससे मिलने भी गई थी इसे बीच दोनों का किसी बात पर विवाद हुआ और सोरब ने धारदार हतियार से यूवती का गला रेद दिया यूवती की मौके पर ही मौत हो गई थी फिलहार पुलिस ने आरूप की गरफतार कर लिया है जिससे और भी पूस्ताज की जा रही है उसका पुलिस ने जो पुछताज अभी पुछताज की है चुकि आरूपी है तो वो उसकी बात पर भी 100% एकीन करना संभू नहीं जब तक कि उसके और जो सर्क्राफश्टेंसिल एविडेंसेस हैं जैसे CDR हो गया और उससे उसकी मैच नहीं हो जाते उसके बिचार के लेकर प्रथम दिश्टिया जो बात सामने आ रही है वो यह आ रही है कि इनका अपसी प्रेम संबंध था और प्रेम संबंध के का पता इनके पती को लागडाउन के दौरान पे चला था तो इन्होंने मना किया इसको कि तुम जो है से संपर्क मत करो तो इस बात को लेकर के महला मा जो है उसका मुखा देखकर के उसमें बाद विवाद के रही है उसमें जो मुखे भूमी का है अभी जो परतम दिश्टे आई थी जो पहले दफ़ा हम को मिला था उसमें सवरभ गोत्रे का ही नाम परमकुरूप से आ रहा था और सिस्टीव फुटे जब हम लोगों ने और जो है उसमें दो लड़के और दिखाई दे रहे हैं उन दोनों लड़कों की पहचान हो गई है और पुलिस जो है उनसे पूश्टाच कर रही है और उसमें जो फिर तत्थ निकल करके सामने आएंगे तो साच्छी के आधार पे उसमें करवाई की जाए है इसका इसका जो अ अधियार देखिये उसमें अधियार तो जो अधर दार है वो ऐसा है कि हर घर में उपलब्द है तो उसके लिए को हथियार लाने की जरूरत इतना कई से बाहर से खरीद के लाने की जरूरत नहीं थी बियो रिपोर्ट वोईज अफ राइट्स